BiggBoss14 के घर से जैस्मिन के एलिमिनेशन पर आया akanksha puri का रिएक्शन। आखिर क्या कहना चाह रही है akanksha puri जैस्मिन के एलिमिनेशन को लेकर, इसकी सारी डिटेल्स आप सबके सामने लेकर आई हूँ। बिग बॉस के घर से बेघर हो चुकी है JasminBhasin। बहुत ज़्यादा इमोशनल मोमेंट रहा पूरे घर वाले के लिए, खास करके AlyGoni को लेकर। आ, जो है AlyGoni काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो गए थे, इतना ज़्यादा इमोशनल हो गए थे कि उनको पैनिक अटैक तक आ गया। हमने देखा एपिसोड में कि SalmanKhan भी जैस्मिन के एविक्शन से काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो गए थे। हालांकि अगर ऑडियंस की बात की जाए तो जितने भी ऑडियंस है कहीं ना कहीं सबके लिए ये माहौल जो था काफ़ी ज़्यादा इमोशनल कर देने वाला था। अब इसी सब मुद्दे पर akanksha puri का रिएक्शन आया है। आकांक्षा एक ट्वीट करती है जैस्मिन को लेकर अपने सोशल मीडिया पर, एक सोशल मीडिया अकाउंट पर, और वो कहती हैं, Some goodbyes are really tough, you just can't stop your tears. JasminBhasin eviction was way too early, Bigg Boss 14. She deserved to be in top 5, not expected so soon. Thanks being Salman sir for being yourself. तो इस तरीके से इन्होंने ट्वीट किया है। ये कह रही है कि कुछ गुड बाय जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा टफ होते हैं और आप अपनी आंसू को नहीं रोक पाते हैं। JasminBhasin का एविक्शन कुछ ऐसा ही था। अ, JasminBhasin कम से कम टॉप 5 में तो डिज़र्व करती ही थी, बहुत जल्दी वो घर से एलिमिनेट हो गई। जैस्मिन के साथ बहुत ज़्यादा अनफेयर हुआ है बिग बॉस सीज़न, अ, 14 में। तो इस तरीके से akanksha puri का रिएक्शन आया है। उसके बाद आपको बता दूं कि JasminBhasin एक और ट्वीट करती है जिसमें जैस्मिन कहती है, thank you Akanksha, true some goodbyes are really tough but this was heart breaking too. हाँ आकांक्षा, आपने सही कहा, कुछ गुड बाइज जो होते हैं बहुत ज़्यादा टफ होते हैं, लेकिन ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा हार्ट ब्रेकिंग करने, करने वाला था। फिर akanksha puri उनको रिप्लाई देती हैं और एक और ट्वीट करती हैं। वो अपने ट्वीट में कहती हैं, yes I am sure everyone who watched you getting evicted cried, don't agree that the ones who are still inside Bigg Boss 14 house deserve more than to be there more than you, so unfair, but yes the show must go on, love you gorgeous, you definitely won so many hearts. तो इन्होंने कहा है हाँ, आ, मैं ये एग्री करती हूँ कि आप जो है बिग बॉस के घर में रहना बहुत ज़्यादा डिज़र्व करती हैं, क्योंकि आपसे बहुत ज़्यादा कमज़ोर कंटेस्टेंट जो है वो बिग बॉस में है और आपके साथ जो भी हुआ है वो बहुत अनफेयर हुआ है, लेकिन कोई बात नहीं, शो तो चलता रहेगा, लेकिन आपने लोगों का दिल जीता है। तो इस तरीके से akanksha puri ने रिएक्ट किया है JasminBhasin को लेकर। वेल, कितने ज़्यादा आप सहमत रखते हैं akanksha puri की इन बातों से, ज़रूर बताइए नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में, और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए टेक केयर।